Hello everyone, good evening, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे। स्वागत है आपका wifistudy which is part of Unacademy. तो दोस्तों 4 बज चुके हैं और आप हमारे साथ जुड़े हो यानी रोहित सर के साथ wifistudy पे। तो दोस्तों एक चीज अब तो आपके लिए और खुशखबरी है क्योंकि एमटीएस का नोटिफिकेशन आ गया है ना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इंतजार करते सर एमटीएस क्या करेगा। देख रहे हो ना कि एसएससी खेल पर खेल करते जा रहा है, एसएससी खेल पर खेल करते जा रहा है। कैसे? पहला झटका दिया आपको सीजीएल में, पहला झटका आपको सीजीएल में मिला, लेकिन सीजीएल में जैसे मिला ना कुछ बच्चे संभल गए, चलो ठीक है सर आगे से हम अपना ख्याल रखेंगे। और कुछ बच्चों में तो बदलाव ही नहीं दिखा, कोई चेंजेस नहीं, जैसे चल रहा था तैयारी चलने दीजिए। दूसरा झटका CHSL ने दे दिया, दूसरा झटका CHSL ने दे दिया कि बिल्कुल सीजीएल वाली सिलेबस लेके चला आया। अब बच्चे खुचे बच्चे संभल गए, अरे बाप रे अब तो अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। लेकिन कुछ बच्चे वैसे ही थे, चलने दो सर हम नहीं बदलेंगे। और तीसरा झटका रहा सहा जो रही सही कसर है वो एमटीएस ने दे दिया कि भाई साहब मैथ और रीजनिंग क्वालिफाइंग मेरिट बनेगा तो इंग्लिश और जीएस के साथ। क्या लगता है आपको आने वाले समय में रेलवे कुछ चेंजेस नहीं करेगा? आने वाले समय में जो रेलवे की वैकेंसी आएगी 100% आएगी 2023 में, क्या लगता है आपको चेंज नहीं करेगा? आप नोट करके लिख लो आज कि रेलवे भी चेंज करेगा, चाहे वो एनटीपीसी हो या ग्रुप डी हो या फिर जेई हो, आरपीएफ हो या फिर एएलपी हो, 100% चेंज करेगा मेरे भाई। तो इसीलिए अब आपको थोड़ा सा जबरदस्त तरीके से पढ़ना पड़ेगा। वन लाइनर पढ़ के चले जाते थे, कोई उपाय नहीं है, क्योंकि एमटीएस का जो सेशन 1 सेशन 2 कर दिया, यानी पेपर 1 पेपर 2, पेपर 1 में मैथ्स और रीजनिंग है, केवल क्वालिफाइंग है। आओ नेगेटिव लगाओ, आओ नेगेटिव लगाओ। Good evening, good evening. और पेपर 2 में जो जीएस और इंग्लिश है ना भैया, नेगेटिव लगाओ ना, एक नंबर कटेगा, वेटेज ज्यादा है, है ना। Good afternoon, good afternoon, good evening. इसीलिए दोस्तों आने वाले समय में ये अब याद रखिएगा, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं बिना कॉन्सेप्ट किए, बिना अपना फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग किए सिलेक्शन लेना बहुत मुश्किल है, क्योंकि तुक्का कहां तक मारेंगे, है ना। Maths reasoning no negative, negative नहीं है, वो केवल क्वालिफाइंग है, वो केवल क्वालिफाइंग है। तो आप रेगुलर 4 बजे जुड़ा करिए, जिससे आपको यह समझ आएगा कि क्वेश्चन के लेवल क्या है। बाकी बात भैया आप फाउंडेशन तो आपको पढ़ना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट तो क्लियर करना पड़ेगा। जयंत जी खुश रहिए मतलब। चलिए आइए देखते हैं, आज प्रैक्टिस सेट नंबर 4 है और हमारा टारगेट है दोस्तों कि कम से कम 25 में जो 25 है ना, तो 25 तो आएगा नहीं, ये बात फैक्ट है। हमारा टारगेट 18 से 20, क्वेश्चन सही करने की जीएस में, 18 से 20 क्वेश्चन सही करने की है, ठीक है। सत श्री अकाल मेरे भाई। अंजलि जी बिल्कुल एग्जाम दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आप ये मानकर चलिए कि बिना अंग्रेजी का कोई उपाय नहीं है, बिना इंग्लिश का कोई उपाय नहीं है। हो सकता है आने वाले समय में आपको इंग्लिश भी दिखे, इंग्लिश भी दिखे, तो आप तैयार रहिएगा आप लोग बिल्कुल, ठीक है। इसके अलावा आप हमारे साथ 5:05 पे जो स्पेशल क्लास है दोस्तों वहां जरूर आइए, जिससे आप जितने बच्चे हैं 100, 200, 250, 300, उसमें से आप जान पाओगे कि 200, 250, 300 बच्चे में मैं कहां स्टैंड करता हूं, मैं कहां स्टैंड करता हूं, ठीक है, याद रखिएगा। तो आप जुड़िए हमारे साथ कहां पे, अनअकैडमी पे। कितने बजे क्लास होंगी? तो शाम को 5 बजे, शाम को 5 बजे। Got it. आगे देखिए, और 22 जनवरी 2022 दोपहर 2 बजे स्कॉलरशिप टेस्ट होगा, यानी 100% स्कॉलरशिप में बिल्कुल फ्री। क्या पता है अनअकैडमी क्या देगी, फायदा उठाइए उसका, ठीक है। चलिए आगे देखिए, और ये हमारी टीम, अपनी टीम, तो कूपन कोड आपको पता है कि मैं अभी जिंदा हूं, मतलब रोहित सर लाइव कूपन है, इस कूपन को यूज करिए और 10% का फायदा उठाइए, ठीक है। चलिए शुरुआत करें। आज 40 सवाल है दोस्तों, आज 40 MCQ, 40 सवाल है। 40 में बताओ कितना, ईमानदारी पूर्वक बताना, 40 में कितना टारगेट करें, कितना उम्मीद करें आपसे, 40 में कितना, 25, 30, 35। और अपने कॉपी में, नोटबुक में जो राइट होगा, जो राइट होगा उसे ऐसे करना और जो रॉन्ग होगा ठीक करना, तब मजा आएगा। सर वो स्कॉलरशिप वाला लिंक ओपन नहीं हो रहा है जो आप टीजी पे शेयर किए हो। अच्छा रत्नाकर, मैं भी डाल दूंगा, मैं भी फिर डाल दूंगा क्लास के बाद, ठीक है। ईमानदारी पूर्वक बताना कितना लेके आओगे, कोई चोरी छिपी नहीं, कोशिश 100% की। चलिए ठीक है, आइए देखते हैं। सवाल नंबर 1 बहुत आसान, सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? Which has become the first national park in the country to be equipped with satellite phones? Dudhwa national park, Jim Corbett, Kaziranga, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 1। चलिए पवन जी का जवाब आ गया पहला, ऑप्शन नंबर सी। चलिए do it fast, क्या होगा बताओ, क्या होगा? सी, काजीरंगा। चलिए बहुत बढ़िया, जो अपने वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है, वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है, कहां पे दोस्तों? असम में है। दुधवा नेशनल पार्क ये कहां पे है? तो यूपी में, उत्तर प्रदेश में। और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क सबसे पुराना नेशनल पार्क, जो आज हम इसे रामगंगा के नाम से जानते हैं दोस्तों।
रामगंगा के नाम से जानते हैं। किस नाम जानते हैं? रामगंगा के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट, अशोक की उपाधि देवनाम प्रिय और प्रियदर्शी मास्की शिलालेख से मिलती है। मास्की शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुई है? चलिए बहुत आसान है। The title of Ashoka comes from Devanam Priya and Priyadarshi Maski inscriptions. From which state the Maski inscriptions has been obtained? Bihar, Uttar Pradesh, Karnataka, Orissa. Question number 2। चलिए, कर्नाटक, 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 उड़ीसा, कर्नाटक, उड़ीसा। अच्छा क्या बात है, कई लोग तो कर्नाटक के चक्कर में हैं, कई लोग तो कर्नाटक कह रहे हैं, कई लोग उड़ीसा कह रहे हैं। कर्नाटक में 1915 में, क्या बात है। यानी मास्की शिलालेख दोस्तों किस राज्य से प्राप्त हुआ है? कर्नाटक से प्राप्त हुआ है। कहां से? कर्नाटक से प्राप्त हुआ है। यानी एक और अभिलेख है इसका गुर्जरा, गुर्जरा, जिसमें अशोक का नाम अशोक मिलता है। पुराण में अशोक का नाम क्या मिलता है दोस्तों? पुराण में अशोक का नाम अशोक वर्धन मिलता है। पुराण में इसका नाम अशोक वर्धन मिलता है, याद रखिएगा। क्या मिलता है? अशोक वर्धन। ठीक है, कलिंगा युद्ध आपको याद होगा दोस्तों 261 बीसी में हुआ है, 261 बीसी में। जो कलिंगा कहां पे? ओडिशा में है। कलिंगा कहां है? ओडिशा में, याद रखना। कहां पे? ओडिशा में। ठीक है, चलिए जी, जो चीज ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में बताते जाना। 261 बीसी में शासन के 8वें वर्ष में, शासन के 8वें वर्ष में। ठीक है, चलो आ जाओ। 13वें शिलालेख से जानकारी मिलती है दोस्तों। किससे? 13वें शिलालेख से जानकारी मिलती है। अब ये देख सकते हो कि 1915 में कर्नाटक के रायचूर जिले में, जिला आजकल खूब पूछता है, जिला आजकल खूब पूछ रहा है, तो रायचूर जिले में मस्की नामक गांव के पास एक पहाड़ी पर शिलालेख मिला है, जिसमें पहली बार अशोक का नाम देवनाम प्रिय प्रियदर्शी जैसे उपाधियों से सुशोभित है। देवनाम प्रिय प्रियदर्शी मतलब देवताओं का प्रिय, देवताओं का, देवताओं का प्रिय, देवताओं का प्रिय। ठीक है, क्या है दोस्तों? देवताओं का प्रिय, याद रखिएगा। नेक्स्ट, कील नहर किस देश में मीठे पानी की नहर है दोस्तों? Kil canal is a fresh water canal in which country? Question number 3 बताओ। क्योंकि जो मैं एक्सप्लेन करता हूं ना, वो एक्सप्लेनेशन से आज ज्यादा सवाल मिलेंगे आपको। बताइए क्या होगा?
Kiel canal is a fresh water canal in which country? Question number 3। चलिए अब जरा शेयर वेयर किया करो यार, थोड़ा मुझे भी मजा आए। बिल्कुल बताओ क्या होगा? Austria, Germany, Sweden, Denmark. हमें लगता है ना ये क्वेश्चन बच्चे सोच भी नहीं पाएंगे, सोचे भी नहीं होंगे कि इस तरह के सवाल बनेगा। यकीन बताओ सोचे होंगे? माही कृष्णा सोचे ही नहीं होंगे। जर्मनी में कहां है? बस सीधा हम क्या जानते हैं सर, कील नहर किसको जोड़ता है? सर उत्तरी सागर, नॉर्थ सी और बाल्टिक सी, और बाल्टिक सी, और बाल्टिक सागर, और बाल्टिक सागर, है ना। बस केवल यही जानते हैं हम, केवल यही जानते हैं कि कील नहर उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ता है। लेकिन जहां देश पूछ दिया हम तैरने लगे, देश पूछ दिया हम कील नहर में तैरने लगे, गड़बड़ तो है, देख लो। तो सर कील नहर जर्मनी में 98 किलोमीटर लंबी मीठे पानी की नहर है। ये जर्मनी है, ये कील कैनाल है, है ना, ये नॉर्थ सी है दोस्तों, और ये बाल्टिक सी है। नहर 1895 में समाप्त हो गई थी, लेकिन बाद में फिर इसे चौड़ा किया गया और उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ा गया है। क्लियर है? तो मैं हमेशा कहता हूं कि मेरे क्लास में आइए, आपके नजरिया बदल जाएंगी, पढ़ने का जो नजरिया है वो डेफिनेटली बदल जाएगा। अब से आप क्या करोगे, जितने भी कैनाल पढ़ोगे ना, जितने भी नहर पढ़ोगे, आप उसको लोकेशन या कंट्री जरूर याद रखोगे या जरूर पढ़ोगे। लोकेशन या कंट्री जरूर पढ़ोगे आज के बाद। चलिए आगे बढ़े, आ जाओ आगे। पोर्ट ऑफ स्पेन निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है दोस्तों? Port of Spain is the capital of which among the following countries? Bahamas, French Guiana, Jamaica, Trinidad और टोबैगो। क्वेश्चन नंबर 4। चलो जल्दी। तो Port of Spain is the capital of which among the following countries? Question number 4। तो मेरे भाई पोर्ट ऑफ स्पेन की बात करें, त्रिनिदाद और टोबैगो किसका है? त्रिनिदाद और टोबैगो। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा दोस्तों? Option number D is correct, option number D is correct. Next, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहां स्थित है? Indian Institute of Forest Management of India is located in Ghaziabad, Dehradun, Bhopal, Lucknow. Question number 5। चलो जमैका किंगस्टन, बिल्कुल रत्नाकर साहब बहुत बढ़िया, जमैका का किंगस्टन, क्या बात है। चलिए जल्दी।
क्या होगा? लखनऊ देहरादून, लखनऊ देहरादून, लखनऊ देहरादून, लखनऊ देहरादून, लखनऊ देहरादून। क्या लगता है आपको? फिर झटका दें क्या आपको? फिर झटका दें? बोलो। सॉरी एमपी, फिर झटका दें? और फिर झटका देते हैं, भोपाल। फिर झटका लग गया, भोपाल। क्या है? भोपाल, मध्य प्रदेश। तो दोस्तों देहरादून में क्या है ना, वन अनुसंधान संस्थान है, वन अनुसंधान संस्थान है। तो रिसर्च कहीं लिखा हुआ है क्या? मैनेजमेंट है ना कि रिसर्च है, मैनेजमेंट है ना कि रिसर्च है, मैनेजमेंट है ना कि रिसर्च है। देखा जाए तो क्या होगा सर? भारतीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में, जिसकी स्थापना 1906 में, जबकि भारतीय वन प्रबंधन संस्थान दोस्तों भोपाल में, इसकी स्थापना 1982 में। ठीक है, तो मैंने क्या कहा कि आप ज्यादा नहीं, आप मेरे साथ एक सप्ताह पढ़िए रेगुलर, डेफिनेटली आपको लगेगा कि जीएस सर रटने से काम नहीं चलेगा, समझना पड़ेगा। हम थोड़ा भावनाओं में बह गए। बेटा भावनाओं में मत बहो, नदी है, तालाब है, वहां बहिए, भावनाओं में बहेंगे तो दिक्कत होगा, है ना। नदी में बहो ना, अभी ऐसे भी ठंडी का मौसम है, नदी में बहोगे तो थोड़ा बॉडी भी एक्टिव रहेगा, बिल्कुल काम करेगा अच्छे तरीके से, है ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट। शिवाजी के गुरु, आसान सवाल, who was the guru of Shivaji? Shivaji के गुरु की बात करें दोस्तों तो समर्थ रामदास, और संरक्षक, संरक्षक दादाजी कोंडदेव। संरक्षक की बात करें दादाजी कोंडदेव, दादाजी कोंडदेव ये संरक्षक है दोस्तों, ये संरक्षक है, ठीक है, दादाजी कोंडदेव। और समर्थ रामदास शिवाजी के गुरु थे। तो समर्थ रामदास भारत में, महाराष्ट्र में हिंदू परंपरा में एक प्रमुख मराठी संत थे, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में अनुपस्थित था? Which of the following domesticated animals was absent in the terracottas of the Indus civilization? Question number 7। चलिए, हाँ, धरकरी संप्रदाय से था, बहुत बढ़िया, क्या बात है अंजलि जी, शिशिर भी फॉर्म में आज। तो मेरे भाई गाय का कोई साक्ष्य नहीं है, लेकिन पता है जब मैं पढ़ाता हूं या जब आप पढ़ते हो तो आप सोचते होंगे कि सर गाय जब नहीं है तो हम्पड बुल बैल कैसे है, ये भावनाओं वाली चीज है। लेकिन छोड़ दो ना, ये जान लो कि गाय नहीं था, गाय वैदिक सभ्यता में है, वैदिक सिविलाइजेशन में है, और वैदिक सिविलाइजेशन में गाय को अधन्या कहा गया है। क्या कहा गया दोस्तों? अधन्या। क्या कहा गया है? अधन्या, है ना। क्या कहा गया? अधन्या कहा गया है। और साथ ही साथ याद रखना कि वैदिक सभ्यता में और क्या नहीं था? घोड़े का कोई साक्ष्य नहीं है, केवल एक जगह से घोड़ा मिला है। कहां से मिला है? सुरकोटदा, सुरकोटदा। और क्या किसका साक्ष्य नहीं दोस्तों? तो लोहे का भी साक्ष्य नहीं है, आयरन का भी साक्ष्य नहीं है। तो तीन चीज याद रखना, आयरन, घोड़ा, गाय, कोई साक्ष्य नहीं है इसका। ओके, चलिए आगे देखिए नेक्स्ट। हड़प्पा स्थल पर खुदाई की गई टेराकोटा, टेराकोटा यानी जो मिट्टी की मूर्ति है, जो मिट्टी का खिलौना, जो आज गोरखपुर को जीआई टैग मिला है, है ना। मूर्तियों में बैल, भैंस, सुअर, बकरी, भेड़, कुबड़ बैल की छवियां हैं। गाय वैदिक संस्कृति में प्रसिद्ध थी, याद रखिएगा। ओके, चलिए आ जाओ नेक्स्ट दोस्तों। अकबर के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से किस पुस्तक का अनुवाद तथा रज्मनामा के रूप में किया गया था? रामायण, बाबरनामा, अकबरनामा, महाभारत। Question number 8। चलिए, आर आया लोहा मिला, बिल्कुल आर आया और लोहा लाया, ऐसे कहो ना। तो क्या है दोस्तों, अकबर के शासनकाल के दौरान जो रज्मनामा है वो महाभारत है। और रज्मनामा का अर्थ पूछेगा ना तो युद्ध की पुस्तक, युद्ध की पुस्तक। जबकि आपको बाबरनामा दोस्तों आपको याद होगा कि अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम खाने खाना, ये साहब जो हैं वो फारसी भाषा में अनुवाद करते हैं। किसका? तुजुके बाबरी का। किसका दोस्तों? तुजुके ए बाबरी का। जो किस भाषा में लिखा था बच्चे? तुर्की भाषा में। किस भाषा में लिखा था ये? तुर्की भाषा में। किस भाषा में लिखा? तुर्की भाषा में, चगदाई तुर्क में, याद रखिएगा। अब्दुल रहीम खाने खाना ने ट्रांसलेट किया था बाबरनामा के नाम से। ओके, चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट की बात की जाए। अब देखो यार कितने क्वेश्चन निकलेंगे। महाभारत का अनुवाद फैजी और अब्द अल कादिर बदायूनी ने किया था। किसने किया था? फैजी और बदायूनी ने किया था, याद रखिएगा, जिसका नाम रज्मनामा रखा गया। अकबर काल को लोकप्रिय रूप से फारसी साहित्य के पुनर्जागरण के रूप में जानते हैं। रामायण और सिंहासन बतीसी का अनुवाद भी किसने किया? बदायूनी ने फारसी में किया। पंचतंत्र का फैजी ने अनुवाद किया था दोस्तों फारसी भाषा में, और पंचतंत्र को लिखा था गुप्त काल में विष्णु शर्मा ने। किसने? विष्णु शर्मा ने। और राजतरंगिणी जो कलहन ने लिखा है संस्कृत भाषा में, कलहन ने लिखा, उसका अनुवाद शाह मोहम्मद शाहबादी ने किया, और दारा शिकोह ने गीता और उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया है। क्लियर है?
सर बाबरनामा 3 वॉल्यूम बुक है ना। रत्नाकर साहब वो अकबरनामा है भाई, कहाँ बाबरनामा अकबरनामा मिला दे रहे हो, है ना, कहाँ मिला दे रहे हो मेरे भाई, हैं क्या बात है, कहाँ कहाँ भटक रहे हो गलती आज। जब आईएसटी मध्याह्न रेखा पर दोपहर होती है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर स्थानीय समय क्या होगा? Question number 9। चलो जल्दी बताओ सवाल number 9। When it is noon at IST meridian, what would be the local time 120 degree east longitude? क्या होगा, क्या होगा? 8 बजेगा, 5:30 लगा रहे हैं सब, देख रहे हो सब 5:30 लगा रहे हैं। सोचो, सोच लो कितने गलती कर रहे हो। अरे आईएसटी मतलब इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, भारत की बात करता है। जब भारत में दोपहर 12 बजेगा दोस्तों तो हम और इधर जाएंगे, 12 चौक 48, 480, 480 से 60 से भागा दीजिए, कितना? 8 घंटा। 8 घंटा जोड़ेंगे इसमें, 12 8 20, कितना बजेगा? 8 बजेगा। बताओ कुछ था, बताओ कुछ था? आप क्यों 5:30 लगा रहे हो मेरे भाई? यहां पर आईएसटी है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ना कि जीएमटी। जीएमटी लिखा हुआ है क्या मुझे बताओ? जीएमटी लिखा हुआ है? जब जीएमटी लिखा हुआ नहीं है तो क्यों अपने से अज्यूम करते हो जीएमटी को? 480 कैसे हुआ जयंत जी? 480 होगा। 1 डिग्री लॉन्गिट्यूड को कवर करने में 4 मिनट का समय लगेगा। कितने डिग्री है? 120 डिग्री है। तो भैया 120 डिग्री को कवर करने में कितना? 12 चौक 48, 480। अब 480 मिनट है, 60 से हम भाग दे देंगे 60 मिनट को, तो निकलेगा 8 घंटा। बताओ 4 से अंजलि जी भागा क्यों देंगी? 60 से देंगी ना, क्यों 4 से भाग देंगी? आप 60 से देंगी ना। अरे बात समझ में। चलो आगे देखो नेक्स्ट। निम्नलिखित प्राचीन बंदरगाहों में से कौन मालाबार तट पर स्थित था? बैरगाजा, ताम्रलिप्ति, पल्लूर, मुजरीसी। क्वेश्चन नंबर 10। चलिए एक और आ गया लल्लू।
चलिए, तो निम्नलिखित प्राचीन बंदरगाहों में से कौन मालाबार तट पर स्थित दोस्तों? मुजरिस। कौन है? मुजरिस। कौन है? मुजरिस। और मालाबार तट की बात करता है यानी केरल के आसपास, केरल के आसपास क्या है? केरल के आसपास। तो मेरे भाई जब केरल मसाले के लिए प्रमुख केंद्र के रूप में प्रस्थापित था तब मुजरिस प्राचीन बंदरगाह इसका केंद्र बना था। आप देख सकते हो कि मालाबार तट कहां से कहां तक? कर्नाटक से केरल तक मालाबार तट है, कर्नाटक से केरल तक मालाबार तट है दोस्तों। और गोवा से लेके कर्नाटक तक केनरा तट, और दमन से लेके गोवा तक कोंकण तट, गुजरात से दमन काठियावाड़ तट, काठियावाड़ तट। अब यहां आ जाओ, तमिलनाडु से लेकर आंध्र प्रदेश कोरोमंडल तट, और आंध्र प्रदेश से लेकर पश्चिम बंगाल डेल्टा क्षेत्र कहते हैं उत्तरी सरकार तट, उत्तरी सरकार तट। उम्मीद करते चीजें समझ में आ रही होंगी। उत्तरी सरकार तट, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, तो मौर्य काल से पहले ग्रीक और रोमन व्यापारियों द्वारा भरूच के बंदरगाह को दिया गया नाम बैरगाजा था, जो कहां? गुजरात में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन है? इमरान खान, आरिफ अलवी, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ। Question number 11। चलो, who is the prime minister of Pakistan, बताओ। तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की बात करें तो सर शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ का भाई है, नवाज शरीफ का भाई है, और ये प्रेसिडेंट राष्ट्रपति है, ये राष्ट्रपति हैं, ये राष्ट्रपति है, याद रखिएगा। अच्छा, किस किस पार्टी से जरा बताना, किस पार्टी से है? पार्टी का नाम क्या है? पार्टी का नाम बताओ क्या होगा, किस पार्टी से है बताओ। तो किस पार्टी से दोस्तों? भाई मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, एक पाकिस्तानी राजनेता और व्यवसायी, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान तहरीक पाकिस्तान, ना ना तहरीक पाकिस्तान से इमरान खान है, यह है पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, ठीक है, ओके। देखो कोई बोल रहा है बीजेपी, हाँ शत्रुघ्न साहब सही कह रहे हैं, बीजेपी है। ओह क्या बात है, कहां थे इतने दिन तक यार? मोदी जी तो ढूंढ रहे हैं तुम्हें बहुत। और पता है मोदी जी तो ढूंढ रहे थे इनको, कह रहे थे मैं इनको नौकरी ऐसे ही दे दूंगा, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। तो भैया मोदी जी से कांटेक्ट कर लेना, बहुत दिन से ढूंढ रहे थे आपको, ठीक है, नौकरी ऐसी मिल जाएगा। पाकिस्तान के 23वें प्रधानमंत्री याद रखिएगा, पाकिस्तान के 23वें प्रधानमंत्री। पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री का नाम बताओ, First PM of Pakistan, first PM of Pakistan. चलिए बताओ, नगर निगम का मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? Question number 12। चलिए, आयुब खान राष्ट्रपति, अली जिन्ना ना, लियाकत अली खान, लियाकत अली खान ये पहले पीएम थे, ठीक है, लियाकत अली खान। ओके, तो बच्चे नगर निगम का मुख्य कार्यकारी अधिकारी की बात करें, म्युनिसिपल कमिश्नर होगा। कौन है? Municipal commissioner. Okay, याद रखिएगा। नेक्स्ट, शहरी स्थानीय निकाय अपने खर्चों को पूरा करने के लिए जो लोन ऋण कहां से जुटाते हैं? State government, financial institution, both of them, none of them. Question number 13। Anjali ji, Anjali ji, Liaquat Ali Khan Bharat जब था ना अंतरिम सरकार में फाइनेंस मिनिस्टर थे। बादाम लगता खाना छोड़ दिए आप। बोथ ऑफ देम, दोनों। क्या होगा? बोथ, दोनों होगा दोस्तों। क्या होगा? दोनों। नेक्स्ट, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश उनकी सांस्कृतिक विशिष्टता के लिए बनाया गया है? Puducherry, Daman Diu, Dadra Nagar Haveli, all of the above. Question number 14। चलिए पवन जी हंसी आ रही है। अच्छा गलत बोले बताओ, लग रहा बादाम खाना छोड़ दिए इसीलिए ऐसा हो रहा है। बताओ, बादाम खाओ ना तो क्या होगा भाई? ऑल होगा, याद रखियो, ठीक है। छठी अनुसूची किस पूर्वोत्तर राज्य के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित नहीं है? Question number 15। चलिए बताओ, देख आशीष भी हंसी आ रहा है, आशीष को भी। अच्छा क्या गलत बोले बताओ, बोले बादाम खाओ अभी तो ठंडी का दिन है। तो छठी अनुसूची किस पूर्वोत्तर राज्य के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित नहीं है? मेघालय, नागालैंड, मेघालय, नागालैंड। रट्टा मारना होगा, सबको समझना भी पड़ेगा। मैंने कहा था अमेत्रिमी, क्या कहा था? अमेत्रिमी। सर ये क्या कोड है सर? अमेत्रिमी, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम।
मैंने कहा था ATM machine, ATM machine, Assam, Tripura, Meghalaya, Mizoram, यानी तब क्या होगा? नागालैंड नहीं होगा, है ना। तो भारतीय संविधान की छठी अनुसूची दोस्तों 4 पूर्वोत्तर भारतीय राज्य असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है, याद रखिएगा। ओके, चलो आ जाओ नेक्स्ट। प्रत्येक स्वायत्त जिले में एक जिला परिषद होती है, कितने सदस्य होते हैं? क्वेश्चन नंबर 16 बताओ। ओके देखो तो कितने होंगे दोस्तों? 30 सदस्य। क्या होगा? 30 सदस्य होगा। और याद रखिएगा it's a very very important, क्यों? क्योंकि मेरे दोस्तों याद रखिएगा कि जब मौर्य काल में जब बोर्ड था ना, उसमें भी 30 मेंबर थे मौर्य समय, उसकी जानकारी हमें चाणक्य के अर्थशास्त्र से मिलती है, चाणक्य के अर्थशास्त्र से मिलती है, याद रखिएगा। क्लियर? चलो आ जाओ नेक्स्ट। जनजातीय क्षेत्रों के प्रत्येक स्वायत्त जिले में एक जिला परिषद होती है जिसमें 30 सदस्य होते हैं। 30 में से 4 राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं और शेष 26 वयस्क मताधिकार के आधार पर चुने जाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, ओके। इंडिका में मिलता बेटा, इंडिका में तो है ही, इंडिका में खासकर समाज के बारे में बताता है, लेकिन मेरे दोस्त अर्थशास्त्र में पूरा प्रशासन है, जबकि अर्थशास्त्र में पूरा प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताता है मेरे भाई। ठीक है, अर्थशास्त्र में पूरा प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताता है, है ना। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट। K2 पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बने हैं? साजिद सपारा, सेहरोज कासिफ, केमजोंग भाल, मालवत पूर्णा। क्वेश्चन नंबर 17, जल्दी बताओ क्या होगा। अब मुझे यह बता दो मेरे भाई, लाल, काले, पीले, नीले, अब बताओ मेरे भाई, मालवत पूर्णा जो है ना वो माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट है, जबकि यहां पूछा K2 Karakoram, क्या है? काराकोरम। क्या है? काराकोरम है ना, काराकोरम। बेकार पढ़ा रहे हैं भाई, मैं तो रोशन, मैं तो कहता हूं भाई मुझे पढ़ाना ही ना आता, मैंने तो आपसे सीखा है पढ़ाना, मैंने तो आपसे सीखा है भाई। मैं तो बहुत दिन से रोज पूछता हूं भाई रोशन क्यों ना आ रहे हैं, रोशन आके जरा मुझे रोशनी दिखाए, मैं तो रोज सीखता हूं भाई आपसे। चलो कम से कम आज आए तो कम से कम हमारी मतलब नजर खुलेंगी, ठीक है। पूरा एक घंटा देखना भाई कि कहां मैंने गलती पढ़ाया है, ठीक है। आ जाओ देखो दोस्तों, 19 वर्षीय पाकिस्तानी पर्वतारोही शहरोज काशिफ, जो ऊंची चोटी K2 Karakoram, जो विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी 8611 मीटर हाइट है, ये दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं। लाहौर का लड़का है ये, याद रखिएगा। और माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाला सबसे कम उम्र का पाकिस्तानी भी बना है, याद रखना, है ना। क्लियर? आ जाओ आगे नेक्स्ट। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल, the largest desert in the world, Kalahari, Arctic, Sahara, Thar. Question number 18। चलिए पवन जी, जिंदगी है, जीवन है, जब तक जीवन में दो चार जॉनी लीवर ना होंगे जीवन का मजा ही नहीं आएगा, है ना। तो भाई क्या होगा, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल आर्कटिक मेरे दोस्तों, सहारा नहीं। अब कई सारे बच्चे सहारा लगाएंगे, बिल्कुल सहारा लगा सकते हो। सहारा तब होगा जब हम यहां मेंशन करेंगे कि भैया गर्म, क्योंकि डेजर्ट मतलब केवल आप हॉट समझते हो, कोल्ड भी तो होता है। तो पहले नंबर पे अंटार्कटिका, दूसरे नंबर पे आर्कटिक और तीसरे नंबर पे सहारा, तीसरे नंबर पे सहारा। ओके चलो आ जाओ नेक्स्ट की बात करें। जुलाई 2002 में गठित परिसीमन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? Who was the chairman of delimitation commission constituted in July 2002? Question number 19। चलिए बताओ। तो बच्चे जुलाई 2002 में परिसीमन आयोग के अध्यक्ष की बात करें, justice Kuldeep Singh, justice Kuldeep Singh, option number B is correct. Bharat में सार्वजनिक सेवाओं को कितनी श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है? 2, 3, 4, 5। Question number 20। चलिए Good evening, good evening. तो भारत में सार्वजनिक सेवाओं की बात करें दोस्तों, तीन कौन कौन सा सर? तो अखिल भारतीय सेवा, केंद्रीय सेवा, राज्य सेवा। अखिल भारतीय सेवा, केंद्रीय सेवा, राज्य सेवा। आगे बढ़िए, किस राज्य सरकार ने नई दलित कल्याण योजना दलित बंधु शुरू की है? Kerala, Karnataka, Telangana, none of these. Question number 21, 21। चलिए चलो आ जाओ। आईएएस आईपीएस ना बच्चे, वो अलग है, आईएएस आईपीएस वाली कहानी। तो दलित बंधु शुरू किया था किसने? तेलंगाना ने। किसने? तेलंगाना ने। आगे बढ़िए, कंप्यूटर चिप्स बनाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? Germanium, selenium, silicon, all of these. Question number 22, question number 22। तो दोस्तों कंप्यूटर चिप्स का निर्माण हम सिलिकॉन से भी करते हैं, सेलेनियम से भी करते हैं, जर्मेनियम से भी करते हैं, जो सेमीकंडक्टर है। क्या है? सेमी कंडक्टर यानी अर्धचालक। अर्धचालक क्या है भाई? अर्धचालक। क्या है? अर्धचालक, याद रखिएगा। नेक्स्ट, एलसीडी का फुल फॉर्म क्या होगा? What is the full form of LCD? Liquid catalogue display, liquid crystal display, liquid crystal data, liquid code display. Question number 23। और याद रखिए ऐसे ही सवाल आपके जीडी में पूछे जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही। तो एलसीडी की बात करें दोस्तों, liquid crystal display, option number B, liquid crystal display, option number B is correct. आगे देखिए, चार्ल्स बैबेज ने जो कंप्यूटर डिजाइन किया था दोस्तों, पहला मैकेनिकल कंप्यूटर का नाम क्या था? Super computer, analytical engine, abacus, calculator. Question number 24, question number 24। चलो, तो चार्ल्स बैबेज ने जो कंप्यूटर डिजाइन किया था वो एनालिटिकल इंजन था। क्या है? Analytical engine, option number B is correct. क्या है? देख लो, सब अबेकस लगा रहे हैं, सब अब लगभग अबेकस लगा रहे हैं, चलान कट रहा है बिल्कुल अपना। फोटोन का अर्थ क्या होगा? What is the meaning of photon? Formula train, formula translation, formula train network, formula translate network. Question number 25। चलिए याद रखना, कंप्यूटर से सवाल आपके रहेंगे, कंप्यूटर से सवाल आपका भर भर के रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों फोटोन का अर्थ क्या होगा दोस्तों? Formula translation, option number B, formula translation. Next, WWW का पूर्ण रूप क्या है? यह आपके एनटीपीसी में पूछा था, एनटीपीसी CBT 1 का सवाल है, याद होगा आपको। WWWW का फुल फॉर्म, बच्चा सोचेगा सर हम 3 W तो जानते हैं, एक चौथा W कहां से ले आए?
तो चौथा डब्ल्यू की बात करें दोस्तों तो क्या होगा? World wide web worm, option number D. World wide web worm पूछा था CBT 1 में, याद होगा आपको अगर मैं राइट हूं तो, है ना। Next WWWW world wide web worm है दोस्तों, पहला खोज इंजन है ये, पहला सर्च इंजन है, याद रखिएगा, जो 1993 में लाया गया था, 1993 में लाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट, नल्ला मल्ला पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? Nallamala hills are located in the state of Kerala, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Telangana. Question number 27। चलिए do it fast. Nallamala hills are located in the state of, याद रखना कल से और जबरदस्त होगा सेशन, क्योंकि भैया एमटीएस को भी, एमटीएस के बच्चों को भी देखना पड़ेगा, तो रेगुलर रहिए, फायदा ही होगा। तो मेरे बच्चे नल्ला मल्ला की बात करें, आंध्र प्रदेश, कहां ये? आंध्र प्रदेश। आप केरल लगाओगे, केरल तब जब अन्नामलाई होता, जब अन्नामलाई होता तब क्या लगाते? तब केरल लगाते, तब क्या लगाते? केरल लगाते, याद रखिएगा। अब ये देख लो कि नल्ला मल्ला पूर्वी घाट का एक खंड है, पूर्वी घाट का एक खंड जो मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश के कुरनूल, महबूबनगर, गुंटूर, प्रकाशम, कडप्पा जिलों में फैला है। ये पूर्वी घाट देख रहे हो, पूर्वी घाट, ये नल्ला मल्ला हिल्स दिख रहा है, ये ईस्टर्न घाट है, है ना। कौन सा एग्जाम चल रहा है आपका? छोटे समुद्री जानवर जो चूना पत्थर के कंकाल बनाते हैं क्या कहलाते हैं? फोरामिनिफेरा, परवाल भित्तियां, डाइटम या क्लेमाइडोमोनास। क्वेश्चन नंबर 28, 28। भाई आपके लिए तो खुशखबरी है मेरे भाई, इसलिए क्योंकि चैप्टर वाइज आप शाम को 6 बजे पढ़ लीजिए, यहां आप जबरदस्त प्रैक्टिस कर लीजिए, और क्या चाहिए बताओ। तो छोटे समुद्री जानवर की बात करें, परवाल भित्तियां। आप दोस्तों लक्षद्वीप, जो लक्षद्वीप का निर्माण कैसे हुआ, परवाल भित्ति है जो अरब सागर में है, और सबसे बड़ा परवाल भित्ति कोरल कहाँ? Australia. Australia. Great Barrier Reef, Great Barrier Reef, Great Barrier Reef है ना, ग्रेट बैरियर रीफ याद रखिएगा दोस्तों, ग्रेट बैरियर रीफ है ना, याद रखना। नेक्स्ट आगे देखो, शिवालिक चोटियों की ऊंचाई किसके बीच में देखने को मिलती है? 750 से 1100 मीटर, 750 से 1500 मीटर, 750 से 1300 मीटर या 850 से 1200 मीटर। क्वेश्चन नंबर 29। चलो क्या होगा?
तो भाई शिवालिक चोटियों की ऊंचाई दोस्तों क्या निकल कर आएगा? 850 1200 metre. Option number D, option number D क्या होगा? Option number D is correct. ये देख सकते हो शिवालिक जो सबसे बाहरी भाग है, सबसे दक्षिण, सबसे दक्षिण, सबसे बाहरी, क्यों? ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक, और शिवालिक है ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट। कौन सा क्षेत्र उत्तर भारत के महान मैदानों को दक्कन के पठारों और तटीय मैदानों से अलग करता है? विंध्याचल, सतपुड़ा, पश्चिमी शुष्क मैदान या सेंट्रल हाईलैंड्स? क्वेश्चन नंबर 30। इस सवाल को अच्छे से पढ़ के जवाब देना, गलती मत करना। चलो बताओ। गुड इवनिंग अंश सर, ये क्वेश्चन का आंसर आप हर बार अलग रहता है, कैसे अलग रहेगा? देखना अच्छे से, फिर बच्चे फंस गए। उत्तर भारत के महान मैदान को दक्कन के पठार और तटीय मैदान से अलग करता है। आपसे यह नहीं पूछा कि उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है, यह पूछा क्या? उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है, यह पूछा? यह नहीं पूछा। जब यह नहीं पूछा तो विंध्याचल नहीं होगा, विंध्याचल नहीं होगा पहला। दूसरा, आपसे यह भी नहीं पूछा कि नर्मदा और ताप्ती को कौन अलग करता है, तो सतपुड़ा भी नहीं होगा, सतपुड़ा भी नहीं होगा। इसलिए कहते हैं सवाल पढ़िए, इसलिए कहते हैं सवाल पढ़िए, समझने की कोशिश करिए। सेंट्रल हाईलैंड, अब देख लो ये मैप है, सेंट्रल हाईलैंड ये वाला पूरा भाग दोस्तों, ये वाला भाग जो विंध्याचल और मालवा पठार का क्षेत्र है, उत्तर भारत के महान मैदान को दक्कन का पठार और तटीय मैदानों से अलग करता है, तटीय मैदानों से अलग करता है, याद रखिएगा, ठीक है। Next, the Upanishad are the, Upanishad क्या है? महान महाकाव्य, कहानी की किताबें, हिंदू दर्शन का स्रोत, विधि पुस्तकें। Question number 31। Dear, दोनों लैंग्वेज में ना लिखना समझाना मुश्किल है एक घंटे की क्लास में, तो कम से कम आपके लिए जो ये सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे ताकि आप चीजें समझ पाओ। कोशिश होगी हमारे इंग्लिश लैंग्वेज में लिखने की, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों, हिंदू दर्शन के स्रोत, उपनिषद की संख्या कितने? 108 उपनिषद है। कितने उपनिषद? 108। कितने? 108, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, ब्राह्मणों और बौद्धों को भूमि अनुदान की प्रथा किसके द्वारा शुरू की गई थी? Shunga, Satavahana, Vakataka, Gupta. Question number 32।
सातवाहन। क्या भाई? सातवाहन याद रखिएगा। क्या है? सातवाहन, है ना। नेक्स्ट, ब्राह्मणों और बौद्ध भिक्षुओं को राजकोषीय और प्रशासनिक मुक्ति के साथ भूमि अनुदान की प्रथा की शुरुआत सातवाहनों ने की थी, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थान पर विश्व का सबसे बड़ा रक्तदान अभियान शुरू हुआ है? Ladakh, Jaipur, Delhi, Mumbai. Question number 33। चलो बताओ तो दोस्तों, किस स्थान पर विश्व का सबसे बड़ा रक्तदान अभियान शुरू हुआ है? लद्दाख में। क्या है? लद्दाख में। क्या है दोस्तों? लद्दाख है, याद रखिएगा, है ना। नेक्स्ट, मुस्लिम लीग के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? क्वेश्चन नंबर 34, 34। चलो do it fast. Who presided over the first session of the Muslim League? दोस्तों क्या होगा? डी, मोहम्मद अली जिन्ना। क्या लगता है आपको, क्या लगता है आपको क्या जवाब होगा? पवन जी कह रहे हैं सी। मैक्सिमम बच्चों का गलत है, पवन जी का छोड़ के देख लो। मुश्ताक हुसैन। सवाल क्या पूछा कि who presided over the first session of the Muslim League, Muslim League के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी दोस्तों? आपसे यह नहीं पूछा कि फाउंडर कौन है, संस्थापक नहीं पूछा। 30 दिसंबर 1906 को ढाका में इसकी स्थापना होते हैं, ठीक है। आ जाओ देखो तो भाई, नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 को ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई। सलीमुल्लाह खान मुस्लिम लीग के संस्थापक व अध्यक्ष थे और प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता मुश्ताक हुसैन ने की थी। 1916 के लखनऊ समझौते में ये कांग्रेस के साथ आकर पार्टिसिपेट किए थे लखनऊ पैक्ट में, ठीक है, याद रखिएगा। चलो आ जाओ नेक्स्ट की बात करें। निम्नलिखित में से कौन सा एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक उपन्यास है जो 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में लिखा गया था? रास्त गुफ्तार, दुर्गेश नंदिनी, मराठा या निबंधमाला? Question number 35।
चलो हाँ, लाइक वाइक मत करना बिल्कुल, शेयर तो करते नहीं हो बिल्कुल। हाँ यार बताओ, दुर्गेश नंदिनी, अच्छा बताओ किसने लिखा है दुर्गेश नंदिनी, किसके द्वारा लिखा गया है? किसके द्वारा लिखा गया है, कौन लिखा है? Who written, कौन लिखा है? तो लिखा है भैया बंकिम चंद्र चटर्जी, जिन्होंने आनंद मठ, जो आनंद मठ लिखे हैं। कौन लिखा? आनंद मठ, याद रखिएगा। नेक्स्ट, प्रसिद्ध क्रांतिकारी दोस्तों जो गीत है सरफरोशी की तमन्ना हमारे दिल में है, किसके द्वारा रचित है? आसान सवाल। तो कौन रचा है? Bhagat Singh, Khudiram Bose, Chandrashekhar Azad, Ramprasad Bismil. Question number 36, Ramprasad Bismil, सरफरोशी की तमन्ना हमारे दिल में है, रामप्रसाद बिस्मिल। याद होगा दोस्तों कि रामप्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी कहां पे? गोरखपुर जेल में। गोरखपुर, जो 9 अगस्त 1925 में जो काकोरी ट्रेन एक्शन में जिम्मेदार माना गया था, जिम्मेदार माना गया था, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, सरफरोशी की तमन्ना उर्दू में एक देशभक्ति कविता जिसे पंडित राम प्रसाद ने लिखा, यानी कलम नाम बिस्मिल है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, 1931 में कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए मौलिक अधिकारों का पर प्रस्ताव का प्रारूप किसने तैयार किया? B R Ambedkar, Pandit Jawaharlal Nehru, doctor Rajendra Prasad, Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number 37, 37। देखना जोर बाजुए कितना कातिल में है, क्या बात है, बहुत शानदार। तो क्या होगा दोस्तों, अध्यक्ष पूछता तो आप सरदार वल्लभ भाई पटेल लगा देते, अध्यक्ष नहीं है ये, अध्यक्ष नहीं पूछा है आपसे, क्या पूछा देख लो, आपसे पूछा प्रस्ताव कैसे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस पे फंडामेंटल राइट्स की डिमांड की गई थी पहली बार अंग्रेजों से, और आर्थिक नियोजन की बात की गई थी, है ना। कौन है? नेहरू है, ठीक है। नेक्स्ट, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मौलिक अधिकारों पर प्रस्ताव का प्रारूप तैयार किया। कराची अधिवेशन की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, किसके नेतृत्व में ठगों का दमन हुआ दोस्तों? Under whose leadership the thugs were suppressed? Lord Clive, Captain Sullivan, Lord Minto, William Bentinck. Question number 38, 38। चलो तो बच्चे किसके नेतृत्व में ठगों का दमन हुआ दोस्तों? Captain Sleeman, captain Sleeman. अब देखो यहां पर एक और समझना कि अगर कैप्टन सलीमन तो ठीक है, लेकिन अगर कहेगा कि भाई किस गवर्नर जनरल के समय, किस गवर्नर जनरल के समय, तब क्या कहोगे? किस गवर्नर जनरल के समय बताओ, किस गवर्नर जनरल के समय? तब दोस्तों लॉर्ड विलियम बेंटिक होगा। देख लो 1835 में लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा ठगी और डकैती विभाग बनाया गया और विलियम हेनरी सलीमन को इसका अधीक्षक बनाया गया, याद रखिएगा बेंटिक। और बेंटिक ने 1829 में सती प्रथा को भी हटाया, सती प्रैक्टिस को भी हटाया राममोहन राय के मदद से। ओके, तो गलती मत करना, आगे हो सकता है गवर्नर जनरल पूछे तो सलीमन मत लगा दियो, ठीक है। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर बनाया है? Which country has recently made the world's fastest super computer? Question number 39। तो विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर की बात करें, अमेरिका ने बनाया। जापान का पहले था फुगाकू, फुगाकू कहानी खत्म हो गया। अब क्या है? अमेरिका का है। क्या है दोस्तों? अमेरिका का नाम क्या है? फ्रंटियर। तो मैरिक सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर को दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर चुना गया दोस्तों, ठीक है। फ्रंटियर ने जापानी सुपर कंप्यूटर फुगाकू को रिप्लेस करके पहला पोजीशन हासिल किया है। भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर क्या है बताओ? परम परवेग, याद रखिएगा परम परवेग है ना। नेक्स्ट, भारतीय महिला निशानेबाजी टीम ने ISSF विश्व कप 2022 में स्वर्ण पदक जीता। यह प्रतियोगिता कहां आयोजित की गई? Question number 40। चलिए बताओ। अजरबैजान। क्या है? अजरबैजान। देख लो, ऑप्शन नंबर 20 करेक्ट। तो ये था सोच दोस्तों आज का सेशन। उम्मीद करते हैं कि सेशन बहुत एंजॉय किया होगा, मजा आया होगा। सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करके जाना और कमेंट्स करिएगा जरूर कैसा लगा सेशन, क्योंकि कल से MTS भी ऐड करेंगे जबरदस्त तरीके से, ठीक है।
आप हमारे साथ एमटीएस के बैच में ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि एमटीएस का बैच शुरू हो गया आज से। कूपन कोड क्या है? रोहित सर लाइव, ठीक है दोस्तों। और 22 तारीख को दोपहर 2 बजे स्कॉलरशिप टेस्ट होगा, पार्टिसिपेट कर सकते हो, बिल्कुल पार्टिसिपेट करिए। देखो एमटीएस का बैच शुरू हो गया दोस्तों 19 जनवरी से, आज से ही एमटीएस सीजीएल का भी बैच शुरू हुआ है, CHSL का भी बैच शुरू हुआ, सब 19 जनवरी से, आज से ही। तो वैकेंसी भी आई है, मौका अच्छा है, अपने आप को इनरोल कर लो, है ना। और वन स्टॉप सॉल्यूशन टेस्ट देते रहिए दोस्तों। आप चाहिए तो नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हो, 4 स्टेप है नोट्स डाउनलोड करने के। और अभी स्पेशल क्लास होगा 5:05 में पार्टिसिपेट करना, ओके। और अपना डाउट पूछ सकते हो अनअकैडमी पे आके दोस्तों, ठीक है। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करके जाना। मिलते हैं फिर शाम को 6 बजे टॉपिक वाइज में, और अभी 5 बजे कहाँ स्पेशल क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।